असलामेकुम फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल सुमी फैशन आज मैं आपको ट्राउजर में लास्टिक डालना बताऊंगी बहुत ही असान तरीके से तो इसमें से आगे से फ्रंट साइड से बेल्ट रखते हैं और बैक साइड पे लास्टिक लगता है तो बाज लोग लोगन लेकर चार इंज का मैं इदर निशान लगाँगी brushed' सारई 4 इंज का ही मैं इदर निशान लुगाँगी और यहां मैं सिंपल बैक डल गनाऊंगी प्ल्ध कफ्रये कि 2 जाये अे अपनी मेेजर्मिंट कर असाजाब से तो आप अपनी मेजर्मिंट कर हिसाब से ले सकत तो मैं 20 इंच प्लास्टिक लेकर 20 इंच पर निशान लगा लेंगी इस तरीके से पैंसिल से या किसी भी चॉप अगरा से मैं इस पर निशान लगाऊंगी अब मैं उपको पताती हूं किस तरह होगा सबसे पहले मैं सिंपल बैल बनोंगी और जिस से का मैंने निशान लगाया था इस से का मैं लास्टिक रपकोंगी आप ये लास्टिक अंदर है अबने से लगाती जाओंगी लास्टिक के उपस लाइन आए कप्ड़े के उपस लाइन आए ये भी हां रुखना है पूरा घूम कर मैं ये दुसरी तरफ लाइन ले आई हूँ इस पे ये दिखें ये सारा लास्टिक है सीधा सीधा और यहां से मैं दुसरी तरफ ले ले आई हूँ और यहां अब वो दुसरी साइट का बैल का निशान आ गया है यहां तक मुझे बैल करनी थी और यहीं तक लास्टिक लगाना था अब मैं मशीन को हलका से निकाल कर कपड़े से ये जो मेरा लास्टिक है इसको मैं खैंच लूँगी वो जो लास्टिक पर मैंने निशान लगा चाहिए तो मैं इसे पूरा अस्ता हलके हाथ से अस्ता खैंच लूँगी यह देखें यह निशान आ गया है मुझे इस दिशान तक लास्टिक चाहिए तो मैं यहां से थोड़ा से स्लाई का मार्जिन छोड़कर काट लूँगी और धिहान रखंँगी कि यह लास्टिक दुबारा happens अंदर ना चला जाए और यहां वापस नपीस लाई कराज़ऄ जाओंगी मुझे ये लास्टिक इस निशान के निचे इतना रखना है कि यहां से सलाई इसके उपर आजाए और ये लिशान भी मिलाना है इस निशान के साथ ताकि इसके उपर मैं सलाई ले आओ कि यह लास्टिक देल चुका है अब मैं इस लास्टिक को सेट कर लूँगी चारू साइब पर सेम आजाए अच्छे से सट करके यह इसके संटर में स्लाइड वालोगी थोड़ा सा खैंसते जाना हमने यहां रख रहेंगे है यह था सिंपल प्लास्टिक डालने का असान सा तरीका इसके लावा भी और काफी सारी तरीके हैं उनको भी मैं आपके साथ इंशाल्ला जरूर जल्द शेयर करूंगी और यह सबसे असान तरीका था इसलिए मैंने सोचा कि यह सबसे पहले आपको बता दिया जाए इसके में मुलाकात होगी अपना ख्याल रखिएगा मेरे चैनल को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा शुक्रिया खुदाफिस